नमस्कार बच्चों, मैं Ruchi Saxena, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको राम लक्ष्मण परशुराम संवाद का छठा अंश पढ़ाने जा रही हूँ। कहु लखन मुनिशील तुम्हारा, को नहीं जा, जान विदित संसारा। यहाँ पे लक्ष्मण परशुराम से कहते हैं, हे मुनि, आपके शील स्वभाव के बारे में इस संसार में कौन ऐसा है जो नहीं जानता, यानी सभी आपके व्यवहार से, स्वभाव से परिचित हैं। माता पिता ही उरिन भय नी के, गुरिन रहा सोच बड़ जी के। माता पिता के तो ऋण से आप उऋण हो चुके हैं, लेकिन गुरु का ऋण जो है वो उतारने के लिए आपके मन में बहुत चिंता है। सो जनु हमरे ही माथे काड़ा, इसलिए आप उसको हमारे माथे मरना चाहते हैं। दिन चली गए ब्याज बढ़वाड़ा, बहुत दिन हो गए हैं, उसका ब्याज बढ़ गया होगा। अब आने व्यवहारिया बोली, तुरंत देव में थैली खोली। अब आप किसी हिसाब किताब करने वाले को बुला लें तो मैं तुरंत अपनी थैली खोल करके जितना भी होता हो मैं उसको वो पैसा दे दूं। सुनी कटु वचन कुठार सुधारा, जैसे ही लक्ष्मण के इस प्रकार के कटु वचनों को परशुराम जी ने सुना, उन्होंने मजबूती से अपने कुठार को, फरसे को पकड़ लिया। हाय हाय सब सभा पुकार, सभा में जितनी राजा थे सब हाय हाय करके ये अनुचित है, ये अनुचित है कहने लगे। भृगवर परसु देखा बहुमोही, विप्र विचार बचो नृप दोही। भृगुवर के फरसे को मैंने बहुत बार देखा है, लेकिन मैंने इनको ये ब्राह्मण ये सोच करके इनको छोड़ दिया। नृपद्रोही, ये राजाओं के जो द्रोही हैं, इनको मैंने हमेशा ब्राह्मण समझ करके छोड़ दिया। मिले न कभू सुभर रन गाढ़े, द्विज देवता धरई के बाढ़े। कहने लगे आप कभी भी पहले युद्ध, युद्ध में किसी योद्धा से नहीं मिले होंगे। हे द्विज देवता, हे ब्राह्मण देवता, धरई के बाढ़े, आप केवल अपने घर में ही जो है वो अपने, अपने का अपना मान सम्मान अपना जो है वो बढ़ाते रहे हैं। आपका कभी सामना युद्ध भूमि में पराक्रमी वीरों से नहीं हुआ है। इसलिए अनुचित कही सब लोग पुकार, ये अनुचित है, अनुचित है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा लोग वहां पर कहने लगे। रघुपति शयन सय नहीं लखन निवारे, तब रघुपति प्रभु राम ने अपने नेत्रों से लक्ष्मण को मना किया। लखन उत्तर आहूत सरिस भृगुवर कोप कृसान। लक्ष्मण के उत्तर आहुति का काम कर रहे थे और भृगुवर जो भृगु में श्रेष्ठ थे उनका क्रोध जो था वो अग्नि के समान बढ़ रहा था।
बढ़त देख जल सम वचन बोले रघुकुल भानु। तब जब देखा कि वहां में आग में अग्नि का काम लक्ष्मण के वचन कर रहे हैं, उसको शांत करने के लिए रघुकुल भानु, रघुकुल के भानु समान श्री कृष्ण ने क्या किया, जल के समान वचनों की वर्षा करके उसको शांत करने का प्रयास किया।